अगर इस सत्र की समीक्षा की जाए तो इसमें तीन प्रमुख पहलू हैं। पहला कि देश की अर्थव्यवस्था की जो स्थिति है वो बहुत बिगड़ी हुई है और सरकार एक प्रकार से अपने हाथ खड़े कर चुकी है। इसको सुधारने का कोई उपाय नहीं है। एक्सटर्नल फैक्टर्स अगर देश की अर्थव्यवस्था को प्रभावित करेंगे तो चाहे ग्रोथ रेट है, रेवेन्यू जनरेशन है, डिप्रिशिएटिंग रुपी है, ये सारे फैक्टर्स ये उसके आधार के ऊपर उसकी प्रतीक्षा कर रहे हैं। और क्योंकि बढ़ती हुई कीमतें, मैन्युफैक्चरिंग एकदम डाउन है, निवेश देश के भीतर आ नहीं रहा, देश के भीतर का निवेश बाहर जा रहा है, और इसलिए हमारे सांसदों ने दोनों सदनों में हर पार्लियामेंट्री इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग किया कि बार-बार इकोनॉमी की चर्चा हो जाए। उसमें बढ़ती हुई कीमतों का विषय भी ले लिया, डिप्रिशिएटिंग रूपी का ले लिया, एक रिलक्टेंट प्रधानमंत्री को बयान देने के लिए अर्थव्यवस्था के ऊपर मजबूर कर दिया, उनसे भी फिर स्पष्टीकरण लिए, डिमांड फॉर ग्रांट्स की बहस को उसको प्रयोग किया। तो लगभग पांच छह तरीकों से इकोनॉमी जिसका संबंध आम आदमी के साथ है, प्रमुख विपक्षी दल के नाते उस विषय को हमने फोरफ्रंट में रखा। दूसरा, सरकार की विश्वसनीयता टूट चुकी है, गिर चुकी है। नेतृत्वहीनता और भ्रष्टाचार, और अब ऐसा लगता है कि सरकार नियंत्रण में नहीं है। जो ये पांचों उदाहरण कोलगेट के दिए अभी सुषमा जी ने, बार-बार उसको हाईलाइट करना और एक बचाव की मुद्रा में सरकार आ जाए कि यहां कह दे कि हम कोल की फाइलों के कस्टोडियन नहीं है प्रधानमंत्री जी, या एक बयान पढ़ने के बाद तुरंत बिना उत्तर दिए बाहर चले जाएं, उससे स्पष्ट था कि कोयले के विषय का और फाइलों के गायब होने के विषय का सरकार के पास कोई जवाब नहीं है। कभी यह कह देना कि 2004 से पहले की थी, जब यह तथ्य आ गए कि 2006 और 2009 के बीच की थी तो कोई उत्तर ना देना। It's a government without credibility. जो लेजिस्लेशंस आए, जो वेलफेयर लेजिस्लेशन है, एक जिम्मेवार राजनीतिक दल के नाते हम उसका समर्थन करेंगे, लेकिन हर लेजिस्लेशन में हमने स्टैंडिंग कमेटी के माध्यम से या संसद में बहस के माध्यम से उसमें चेंजेस करवाए और किसी लेजिस्लेशन में अगर कमजोरी थी तो वो सामने लाए। लैंड बिल का पुराना स्वरूप स्टैंडिंग कमेटी और उसके बाद लोकसभा से राज्यसभा आने तक लोकसभा में कुछ चेंजेस, फिर राज्यसभा में चेंजेस, ताकि किसान का हित और किसान को मुआवजा मिले और विकास के कार्यक्रमों पर भी उसका असर ना पड़े। ये बैलेंसिंग एक्ट एक जिम्मेवार राजनीतिक दल के नाते हमने किया। पेंशन बिल का भी आपको बतलाया गया कि जितने पेंशनर्स हैं उनको ऑप्शन मिल जाए कि वो सेफ इन्वेस्टमेंट चाहते हैं या थोड़ा रिस्क लेने को तैयार हैं, <coughs> वो ऑप्शन उन्हें मिल जाए। फूड बिल के संबंध में भी दोनों सदनों की चर्चा में जो क्लेम था सरकार का, उस क्लेम की जो हॉलोनेस थी, खोखलापन था, वो भी हमने सामने लाए कि ना तो आपने फाइनेंशियल आउटले बढ़ाई है, ना बेनिफिशरीज की संख्या बढ़ने वाली है, बीपीएल को जो राशन दिया जाएगा उसमें कटौती हो जाएगी, न्यूट्रिशियस राशन नहीं है, बीपीएल को महंगे दर पे मिलेगा, जो राज्य दे रहे हैं वो ज्यादा दे रहे हैं ऑलरेडी, और इसलिए जो राज्यों की ज्यादा लाभकारी इसकी योजनाएं हैं वो चलेंगी। तो जिसको ये अपना एक बहुत बड़ी उपलब्धि मानते थे, उसकी हॉलोनेस भी इस सदन के अंदर बहस के माध्यम से हमारे सांसदों ने इसको स्पष्ट रूप से सामने रखा।